लेकिन अभी दाम इतने बढ़ रहा है तो इसका मतलब कालाधन देश में बढ़ रहा है क्या देखो जो कालाधन प्रश्टाचार व्यवस्था परिवर्तन के लिए जो हमने पूरे देश में अंदोलन चलाया तो मैंने उस समय कुछ प्रोविजन्स रखे थे कि टेक्स प्राइरे जम से और अलगलग प्रकार के जो कुछ आर्थिक सुधारों के कारिक्रम थे तो मैंने यह बोला था कि जो क्रूड आयल का रेट है उसके अनुरूप यदि तेल बेचा जाए और उसके उपर टेक्सेशन क कर दिये जाए तो निश्वीत रुप्सी जो मैंने बोला था हो सकता था अब सरकार ने जिस तरह से पूरी अर्थिव्यवस्था को संजोया हुआ है अब उनको राष्ट्रहित के सामजी कारियों को भी जारी रखना है अलगलग अर्थिक चुनोतियां हैं सरकार को सरकार भी इसको नहीं अटा पा रहे हैं तो कभी न कभी तो इस अपना साकार हो गया ऐसे अपक्षा है